हेलो गाइस, स्वागत है आपका Toppers Side में। दोस्तों आपको याद होगा पिछली वीडियो हमने स्टार्ट किया था कहाँ से, व्हाट इज़ इकोनॉमिक एक्टिविटी, और हमने प्राइमरी, secondary और tertiary को स्टार्ट किया था। तो दोस्तों यार हम आज इसमें आगे करेंगे, मतलब यार कि मैंने आपको बोला था कि मैं तीन वीडियो में इस पूरे चैप्टर को ख़त्म करूँगा। तो यार देखो अभी जो है हम इसकी बात नहीं करने वाले, यानी ऑर्गेनाइज, अनऑर्गेनाइज और पब्लिक और प्राइवेट की बात नहीं करने वाले हैं। अभी ये जो प्राइमरी, secondary, tertiary है इसमें कुछ बाकी है। वो क्या बाकी है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखो यार क्या बाकी है, ये तीन चीज़ें बाकी हैं। क्या सर? ये जो अलग-अलग सेक्टर्स हैं इनमें एम्प्लॉयमेंट कैसे है, मतलब कितने कितने लोग, कैसे लोग एम्प्लॉयड हैं, ये पहले देखना है। और यार ये underemployment और disguised एम्प्लॉयमेंट, unemployment क्या होता है और कैसे हम और भी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर सकते हैं इन सेक्टर्स में, और ये नरेगा क्या है, ये चीज़ें जानने के बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे ऑर्गेनाइज, अनऑर्गेनाइज, पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर। ठीक है दोस्तों, तो देखो यार सबसे पहली चीज़ यानी जो पब्लिक, सॉरी पब्लिक बोल दिया यार, प्राइमरी, secondary और tertiary सेक्टर है, इन तीनों में एम्प्लॉयमेंट का क्या हाल चाल है, मतलब कैसे बटे हुए हैं लोग। तो देखो जो प्राइमरी सेक्टर है उसका जीडीपी में शेयर जो है वो ट्वेंटी परसेंट है, लेकिन, लेकिन जानते हो वो पचास परसेंट से भी ज़्यादा पॉपुलेशन को एम्प्लॉय करता है, यानी इसमें पचास परसेंट से भी ज़्यादा पॉपुलेशन जो है इसमें काम कर रही है। और हाँ एक चीज़ तो है, इसमें underemployment है। अब ये underemployment क्या होता है, और इसमें जो है disguised unemployment है। Underemployment और disguised unemployment क्या चीज़ें हैं, पहले हम इसको समझते हैं। देखो दोस्तों, underemployment का मतलब होता है कि जब एक खेत है, ठीक है, इसमें एक आदमी काम कर सकता है, ज़रूरी नहीं है कि दस आदमी पूरी घर आके काम करे। पूरे फैमिली में मान लेते हैं छः मेंबर्स हैं, ज़रूरी नहीं है कि छः मेंबर्स आके काम करें, ये एक आदमी के ही काम के बराबर है ये प्लॉट, इसमें खेती बाड़ी करना। एक आदमी अपना पूरा पोटेंशियल लगाएगा तो वही वो आराम से कर लेगा। लेकिन हम ज़बरदस्ती जो है छः आदमी पूरा फैमिली मिलके खेत का काम कर रहा है, थोड़ा काम ये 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 कर रहा है। तो ये जो है हर एक एक बंदा जो है अपना पूरा पोटेंशियल नहीं यूज़ कर रहा है, तो इसी को बोलेंगे underemployment. मतलब काम तो underemployment है, ये अपने पूरे पोटेंशियल से काम नहीं कर रहे हैं। और ये डिसगाइज्ड एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, तो देखो disguised unemployment, sorry unemployment, disguised unemployment का मतलब होता है कि जब ज़रूरत से ज़्यादा लोग काम करने लगे एक खेत में। ये मैंने खेत का एग्जाम्पल लेके बताया कि भाई एक खेत में एक आदमी की ज़रूरत थी लेकिन छः आदमी काम कर रहे हैं, तो ये underemployment भी है और ये disguised unemployment भी है। डिसगाइज्ड unemployment का मतलब ये कि जब जितने की रिक्वायरमेंट है उससे ज़्यादा लोग काम करेंगे तो उसे हम बोलेंगे disguised unemployment.
ठीक है। तो देखो यार, हमेशा ये जो खेती बाड़ी का मामला है, यानी कि जो प्राइमरी सेक्टर है, खेती बाड़ी की बात कर रहे हैं, उसमें 50% जो पॉपुलेशन है वो काम कर रही है हमारी इंडिया की, 50% से ज़्यादा। लेकिन यहाँ पर जो है डिस्गाइज unemployment और underemployment दोनों ही है, ठीक है। और जो हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो तो भाई मेरे 9 गुना 9 टाइम्स बढ़ गया 40 सालों में, लेकिन एम्प्लॉयमेंट तो सिर्फ 3 टाइम्स ही बढ़ी है। और उसी तरीके जो हमारा सर्विस सेक्टर है उसका तो भाई पूछो मत, हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर 9 गुना बढ़ा था ना 40 सालों में, हमारा जो ये सर्विस सेक्टर है उसी टाइम 14 गुना बढ़ गया और इसकी एम्प्लॉयमेंट 5 गुना बढ़ गई। मतलब हमारा जो है tertiary sector, यानी ये बोले तो सर्विस सेक्टर बहुत तेज़ी से बढ़ा है, ठीक है। तो ये चीज़ें थी और मैंने आपको unemployment, underemployment और डिस्गाइज unemployment ये भी चीज़ें बता दी हैं। अब आगे बढ़ते हैं। देखो दोस्तों, अब हम बात करने वाले हैं यार कि क्रिएटिंग मोर एम्प्लॉयमेंट, अब हम इनमें और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट कैसे ला सकते हैं। तो देखो जो हमारा पहला पॉइंट है इसके अंदर वो कहता है टेक्निकल एंड इंस्टीट्यूशनल मेजर्स के थ्रू हम जो है और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट इनमें ला सकते हैं, ठीक है। अभी तो हमने पढ़ा क्या कि भाई एम्प्लॉयमेंट का क्या हाल चाल है इन सभी सेक्टर्स में, और अब हम पढ़ रहे हैं कि भाई कैसे हम इसमें एम्प्लॉयमेंट बढ़ा सकते हैं। तो पहला क्या था, टेक्निकल एंड इंस्टीट्यूशनल मेजर्स। पहले टेक्निकल मेजर्स को समझते हैं। टेक्निकल मेजर्स का मतलब है हाइब्रिड सीड्स, इरिगेशन की फैसिलिटीज़, एग्रीकल्चर के लिए मॉडर्न टेक्निक्स, जो मॉडर्न क्या कहते हैं टूल्स आए हुए हैं, ये सभी टूल्स का यूज़ करना, इसके इसके अवेयरनेस का अवेयरनेस लाना लोगों के अंदर ताकि ये लोग यूज़ करें, ताकि जो है इससे और ज़्यादा खेती बढ़े, प्राइमरी सेक्टर का काम बढ़े, और उससे क्या होगा, उससे होगा यूँ कि भाई और भी ज़्यादा लोग काम पर लगेंगे, तो इससे एम्प्लॉयमेंट पैदा होगी, ठीक है। ऐसा इनका मानना है, ठीक है, इनका कहना है आपकी किताबों में, ठीक है ना। मेरी नज़र में तो यार मशीन आ गई तो ह्यूमन का तो काम वैसे भी कम हो गया। खैर छोड़ो, मेरा मैट-, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू मैटर नहीं करता, आपकी किताबों का पॉइंट ऑफ व्यू मैटर करता है। आपकी किताबों में सिर्फ यही बताया गया है कि यार इरिगेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराई जाएंगी, हम लोग हाइब्रिड सीड्स प्रोवाइड कराएंगे, मॉडर्न टेक्निक्स प्रोवाइड कराएंगे एग्रीकल्चर की, जिससे प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी लैंड की, और प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो हमारा ह्यूमन फोर्स भी ज़्यादा लगेगा, ह्यूमन फोर्स की भी रिक्वायरमेंट बढ़ेगी। हाँ बिल्कुल बात है, बढ़ेगी। नाउ अब बात करते हैं यानी कि ये इंस्टीट्यूशनल मेजर्स क्या हैं। तो देखो इंस्टीट्यूशनल मेजर्स का मतलब है कि भाई आप उनको मार्केट फैसिलिटी प्रोवाइड कराइए किसान को, ठीक है। एक मैं एग्जांपल लेके चल रहा हूँ यार किसान का, फार्मर का, ठीक है ना। मार्केट स्ट्रेटजी प्रोवाइड, मार्केट स्ट्रेटजी नहीं, मार्केट प्रोवाइड कराइए, ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड कराइए, स्टोरेज प्रोवाइड कराइए, रोड सर्विसेज प्रोवाइड कराइए, अदर भी प्रोसेसिंग यूनिट्स प्रोवाइड कराइए जहाँ भी गांव के आसपास नज़दीक में, ताकि वो अच्छे तरीके से अपना काम कर सके। जब अच्छे से उसका काम होगा तो भाई दूसरे का भी काम होगा और उससे जो है रोज़गार भी बढ़ेगा।
समझ रहे हो? स्टोरेज फैसिलिटी करेंगे तो उसमें भी कुछ लोग को रोज़गार मिलेगा, ट्रांसपोर्टेशन में भी लोगों को रोज़गार मिलेगा, मार्केट मंडियाँ बनेंगी तो वहाँ पे भी बहुत सारे लोग को रोज़गार मिलेगा। लोग बहुत सारी चीज़ें काम करते हैं यार, ऐसी बात नहीं है, एक मार्केट बैठा दो तो अगल बगल हज़ारों चीज़ें लोग बेचने बैठ जाते हैं, ठीक है। तो ये था इंस्टीट्यूशनल मेजर्स। टेक्निकल मेजर में क्या है, मॉडर्न टेक्निक्स हो गया एग्रीकल्चर का, सीड्स हो गया, इरिगेशन फैसिलिटीज़ हो गई, ठीक है ना, हाइब्रिड सीड्स हो गए, जिससे प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा तो ह्यूमन फोर्स भी बढ़ेगा काम करने के लिए वहाँ पर। और इंस्टीट्यूशनल्स में क्या है, मार्केट प्रोवाइड कराइए, अच्छे से मार्केट सर्विस दीजिए, ट्रांसपोर्टेशन दीजिए, स्टोरेज फैसिलिटीज़ दीजिए और भी अदर प्रोसेसिंग यूनिट्स दीजिए, ताकि काम अच्छे से हो सके और एम्प्लॉयमेंट बढ़े फार्मर्स के बीच में और अदर सेक्टर्स में, ठीक है सर। अब क्या है, अब अगला पॉइंट क्या है, अगला पॉइंट है प्रमोशन ऑफ एलाइड एग्रीकल्चर। अब ये क्या कहना चाहता है, ये कहना ये चाहता है कि हम सिर्फ एग्रीकल्चर में जो है सिर्फ खेती बाड़ी करते हैं, करते हैं, मतलब क्रॉप, सिर्फ क्रॉप को उगाते हैं, क्रॉप का कल्टीवेशन करते हैं। लेकिन अगर हमें अच्छा खासा कमाना है तो भाई हमें इसको डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा ताकि जो है एम्प्लॉयमेंट बढ़े। अब देखो ना यार, underemployment है खेती में, जितनी रिक्वायरमेंट है उससे ज़्यादा है, उसे हम क्या बोलेंगे, डिसगाइज unemployment. और underemployment का मतलब क्या है कि भाई कोई एक बंदा अपनी पूरी पोटेंशियल से काम नहीं कर रहा है, मतलब ये कि एक बंदे के बराबर का काम है और दस बंदे कर रहे हैं, तो इसे underemployment बोलेंगे, ठीक है। और दस बंदे कर रहे हैं इसलिए इसको डिसगाइज unemployment बोलेंगे। तो यार इसको ख़त्म करने के लिए जो है ना एक आइडिया बताया गया, वो है अलाइड एग्रीकल्चर को प्रमोट किया जाए। अब इसमें क्या था कि भाई खेती बाड़ी करो, अब उसके साथ साथ जो है तुम फिशिंग भी करो, फिश फार्मिंग भी करो जिसे पिसीकल्चर बोलते हैं, हॉर्टिकल्चर भी करो। हॉर्टिकल्चर का मतलब है फल उगाओ, सब्जियां भी उगाओ उसी में। अच्छा तुम डेयरी वाला भी काम कर लो, गाय भी पाल लो, दूध भी निकाल के बेचो। अच्छा तुम बी कीपिंग भी कर लो, तुम शहद भी निकाल के बेचो यार, तुम्हारी इनकम बढ़ जाएगी। तो खेती बाड़ी के साथ साथ क्रॉप का कल्टीवेशन के साथ साथ बी कीपिंग, हॉर्टिकल्चर, पीसीकल्चर और डेयरी का काम भी तुम करो। तो इसे बोलते हैं promotion of allied agriculture. Agriculture से रिलेटेड जितनी भी और भी एलाइड चीज़ें उनका प्रमोशन। अगला क्या है, अगला ये है हमारा, देखो दोस्तों जो अगला है वो है focus on small scale industries and bank credit. अब ये देखो यार, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ की बात किया और बैंक क्रेडिट की भी बात किया है। तो पहले हम बैंक क्रेडिट क्या समझते हैं, मामला क्या है। देखो यार, गांव में जो है हमारे यहाँ पहले कम पढ़े लिखे लोग थे, तो लोग भाई आसपास फ्रेंड के साथ, किसी ट्रेडर के साथ, किसी मनी लेंडर से जो है पैसे मांगते थे, और वो मनी लेंडर ये जो लोग हैं ना, ये धोखाधड़ी कर देते थे। होता यूँ था यार कि बहुत ज़्यादा चार्ज करते थे, बहुत ज़्यादा चार्ज, और अकाउंट में भी गड़बड़ी कर देते थे। बोलते थे नहीं भाई नहीं, अभी तो तुमने दस लाख लिए थे ना, हाँ तो ऐसा है एक साल हो गया ना तो अभी भी दस ही लाख तुम्हें देने हैं, ऐसे बेवकूफ़ बना दिया करते थे। तो इससे यार फार्मर या फिर जो थोड़े कम समझदार हैं, गांव के लोग हैं, वो जो है ना बेवकूफ़ बन जाते थे, ठीक है। तो उसीलिए हाई इंटरेस्ट चार्ज करते थे फ्रेंड्स, ट्रेडर, मनी लेंडर, ये लोग, रिलेटिव्स लोग बेवकूफ़ बना देते थे। इसीलिए कॉमर्शियल बैंक का सेटअप करना ज़रूरी था ताकि लोन मिल सके चीप रेट पर, सस्ते दाम पर, जो कि उनको हेल्प कर सके। इसी को बोलते हैं बैंक क्रेडिट। क्रेडिट का मतलब क्या? लोन देना, ठीक है। यहाँ पर है बैंक क्रेडिट का मतलब लोन प्रोवाइड कराना, कॉमर्शियल बैंक सेटअप करके। अब देखो यार, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज से क्या कहना चाहता है भाई, रूरल एरिया में यानी गांव वाले एरियाज में जो है तुम कॉटेज या और भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करो, जिससे होगा ये कि और भी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, वहाँ पर लार्ज नंबर ऑफ पीपल को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। तुम वहाँ पर गाँव में जो है कोल्ड स्टोरेज खोल लो, कोल्ड स्टोरेज लगा लो, तुम गांव में वहाँ पर फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ ओपन कर लो, सेटअप कर लो, ताकि जो भी सब्जियां, फल हैं, वेजिटेबल्स हैं, उनको प्रोसेस करके शहरों में बेचा जा सके। इस तरीके से हम गांव में और भी ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं, और भी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट ला सकते हैं और इनकम इनइक्वालिटी को घटा सकते हैं। ये था भाई हमारा तीसरा पॉइंट कि हम स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज सेटअप करें और बैंक सेटअप करें ताकि वहाँ पर रोज़गार बढ़े। बैंक सेटअप करेंगे तभी तो लोग लोन लेंगे, तभी तो लोग अच्छे से काम करेंगे और सस्ते में बैंक लोन देगा, ठीक है, बेवकूफ़ नहीं बनाएगा, ठीक। और ये जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ है इसको भी तो हम सेटअप करेंगे तो भाई गांव में क्या होगा, रोज़गार होगा। अच्छा, अब आगे बात करते हैं तो यार, अब बात करते हैं इम्प्रूवमेंट इन रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर। अभी जो रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है, देखो इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब होता है सिंपली यार रोड हो गया, ट्रांसपोर्टेशंस हो गए, और भी बहुत सारे सर्विसेज जैसे वेयर हाउसिंग हो गया, मार्केट हो गए, ये सभी सर्विसेज जो है ना, जो कि हर एक कॉमन मैन या बिजनेस को रिक्वायर्ड होता है, जो कि सबको चाहिए ही चाहिए, ठीक है ना। ये फैसिलिटीज़ हमें चाहिए, ठीक है, हमें ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, हमें अच्छी रोडें चाहिए, हर चीज़ चाहिए। तो इन सभी चीज़ों को हम इंफ्रास्ट्रक्चर में गिनते हैं, ठीक है। इनको हम कहाँ गिनते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर वर्ड में गिनते हैं, ठीक है। तो हमें गांव में जो है ना इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना है, इम्प्रूव करना है, ताकि वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट बढ़ सके। अब दोबारा बोल देता हूँ, गांव में जो है दोस्तों road, transportation, banking system, warehouse, market और ये बहुत सारी चीज़ें नहीं होती है। तो गवर्नमेंट को रिक्वायर्ड है कि वो यहाँ पर ये सभी चीज़ें सेटअप करे ताकि जो है गाँव में एम्प्लॉयमेंट बढ़े, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट होगा, लोगों के बीच में अर्निंग होगी, लोगों के बीच में ट्रेड होगा, ट्रांसपोर्टेशन होगा, उतना ही अच्छा रहेगा, ठीक है। और, और दोस्तों यहाँ पर बता रखा है improvement in education and health sector. इसमें ज़्यादा कुछ नहीं लिखा आपकी किताब में, सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि भाई हमें एजुकेशन सेक्टर को भी बढ़ाना चाहिए, हमें गांव में लोगों को पढ़ाना चाहिए, बच्चों को पढ़ाना चाहिए, जिससे फ़ायदा एक ये होगा कि यार 20 लाख जॉब टीचर की जॉब जो है हम लोग एजुकेशन सेक्टर में हम क्रिएट कर सकते हैं अगर हम इसको प्रमोट करें तो। तो देखो यार, गांव में वैसे भी कम पढ़े लिखे लोग होते हैं, अगर हम एजुकेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराएंगे तो यार 20 लाख और जॉब्स निकलेंगी एजुकेशन सेक्टर में। और हेल्थ केयर वर्कर्स भी तो चाहिए हमें, गाँव में वैसे भी हेल्थ काफ़ी पुअर होता है, इनका मानना है, ऐसा मेरा कुछ नहीं मानना, लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू तो कुछ मैटर रखता नहीं है ना यार, तो कोई नहीं, क्या है कि मन करता है तो बोल देता हूँ अपना भी पॉइंट ऑफ व्यू, लेकिन किताबों में जो लिखा है आपको वही लिखना है एग्जाम में। यहाँ पर बोला गया है यार कि जो हेल्थ सेक्टर है हमें उसको भी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, हमें और भी ज़्यादा डॉक्टर्स चाहिए, नर्सेस चाहिए, ताकि हम हेल्थ को इम्प्रूव कर सकें, ऐसा बताया गया है रूरल एरियाज़ में करने के लिए, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ यार, ये तो पॉइंट हो गया, बस इतना ही लिखना था इसमें और कुछ नहीं लिखना था। एजुकेशन में 20 लाख नौकरियां मिल जाएंगी, उस वजह से हमें एजुकेशन को प्रमोट करना है, बस यही लिखा है। हेल्थ सेक्टर हमें प्रमोट करना है ताकि और डॉक्टर नर्सेस बने और हेल्थ का ध्यान रखे, बस यही लिखा है रूरल एरियाज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से। और मैं आपको बता दूं यार कि कई जगह जहाँ पर हैंडीक्राफ्ट एरिया है, जहाँ मतलब हैंडीक्राफ्ट एरिया मतलब जहाँ पर स्किल्स लोग हैं, स्किल्ड लोग हैं, जिनको पता है कैसे क्या क्या चीज़ें बनती है। भारत पहले हैंडीक्राफ्ट में दुनिया में नंबर 1 था, आज एकदम कबाड़ हो चुका है क्योंकि हम सब अपनी संस्कृति को भूल चुके हैं, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को हम बढ़ावा देकर हम काफ़ी सारे नौकरियां या यूँ बोलो तो एम्प्लॉयमेंट, रोज़गार पैदा कर सकते हैं। और अगर टूरिज़्म की बात कर रहे हैं, टूरिज़्म की, तो टूरिज़्म से भी भारत में 35 लाख एम्प्लॉयमेंट यानी रोज़गार मिल सकता है लोगों को। ये प्लानिंग कमीशन का एक एस्टिमेट है, लेकिन ये तभी होगा जब हम इसको अच्छे तरीके से प्रमोट करेंगे, अच्छे तरीके से प्लानिंग करके इसको हम अच्छे तरीके से आगे बढ़ावा देंगे, ठीक है। देखो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं नरेगा की। तो देखो जो नरेगा है ना यार, इसे हम बोलते हैं national rural employment guarantee act, जो कि 2005 में फॉर्मुलेट किया गया था और इसको लॉन्च किया गया था प्राइम मिनिस्टर के द्वारा 2 फरवरी 2006 में। ध्यान से सुनना, 6 में। और ये थोड़ा लेटर की स्पेलिंग गलत हो गई है। फिर बाद में क्या हो गया, उसका नाम बदल दिया गया, उसका नाम रख दिया गया मग, देखो मनरेगा बोलते हैं लेकिन लिखा जाता है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. दोबारा सुनो, मनरेगा बोलते हैं, जी साइलेंट रहता है, ठीक है। और ये है नरेगा, ठीक। नरेगा का नाम बदल के मनरेगा कर दिया गया था, ठीक है, बाद में। और सुन लो, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं आपको बताना भूल गया, अब बता देता हूँ। राइट टू वर्क इसे बोलते हैं, मतलब भाई हमारा ये राइट है कि हमें unemployment, बेरोजगारी के खिलाफ हमें प्रोटेक्ट करना चाहिए, ये हमारा राइट है, मतलब हमारे पास रोज़गार होना चाहिए। और मैं आपको बता दूं यार कि जो ग्राम पंचायत होता है ना, वो वेरीफाई करता है हर बंदे को, और वेरीफाई करने के बाद उसे जॉब कार्ड उसे इशू कर देता है। और ये खासकर शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स लोगों के लिए हैं, और जो कि बिलोंग करते हैं इस कम्युनिटी से, और वो वुमेन जो कि बहुत ज़्यादा गरीबी की मार झेल रही हो गाँव में, विलेज में, रूरल एरियाज़ में। और ये जो है ना, ये लिवलीहुड देता है, उन लोगों को जो कि पॉवर्टी के नीचे हैं, पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं। और इसमें करीब हंड्रेड डेज़ का गारंटी स्कीम, भाई सौ दिन आपको काम कर, कर काम मिलेगा, सौ दिन मिलेगा, सौ से ज़्यादा गारंटी नहीं दिया गया, सौ दिन का मिलेगा, ठीक है काम, और आपको पैसे मिलेंगे। लेकिन वेज एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। वेज एम्प्लॉयमेंट का मतलब है कि पैसे मिलेंगे। और हाँ, अभी जो है अमेंडमेंट किया गया है कि करीब 150 डेज़ के लिए मिलेगा आपको काम उन एरियाज़ में जहाँ पर सूखा पड़ गया है, जहाँ पर सूखा पड़ गया है वहाँ पर 150 दिन का काम मिलेगा। और ये करीब 625 डिस्ट्रिक्ट में चालू है ये काम। तो दोस्तों कैसी लगी यार ये वीडियो? मुझे पता है अच्छी लगी होगी, तो यार सब्सक्राइब क्यों नहीं करते चैनल को, और हाँ वीडियो को शेयर भी कर दिया करो यार, कभी लाइक भी कर दिया करो और थोड़ा कमेंट कर दिया करो, आपके कमेंट में पढ़ता हूँ। और हाँ नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करो यार, नेक्स्ट वीडियो में मैं पूरा चैप्टर ख़त्म करने वाला हूँ, तो प्लीज़ शेयर करो। बाकी भी वीडियोस देखो, बाकी वीडियोस का ही मैंने लिंक तो देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है यार। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, प्लेलिस्ट सेक्शन में देखो सारी वीडियोज़ मैंने लगा रखी हैं अच्छे तरीके से, आपकी, आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना है। तो दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में यार, अभी के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।